Oppo Reno 7 series recently India में लॉन्च किया गया है और अभी से नए रूमर्स specs रिवील होना स्टार्ट हो चुका है Oppo A96 smartphones के बारे में। तो ये एक बजट प्राइस पॉइंट पे इंडिया में लॉन्च किया जाएगा क्योंकि ओप्पो का जो फ़ोन होता है काफ़ी प्रीमियम होता है और ऑफलाइन मार्केट को टारगेट करके बनाया जा रहा है। तो ओप्पो की तरफ से काफ़ी बढ़िया specs देखने को मिलने वाला है Oppo A96 5G smartphones के बारे में। सो फाइनली ये चाइना में लॉन्च हो चुका है और इंडिया में भी बहुत ही जल्दी लॉन्च किया जाएगा और अनबॉक्सिंग लीक हो चुका है। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Oppo A96 में कौन सा डिस्प्ले दिया जाएगा, डिस्प्ले साइज़ क्या होगा, कैमरा सेटअप क्या होगा, क्या क्या फीचर्स होगा और Oppo A96 का प्राइस क्या होगा, कब तक इंडिया में लॉन्च किया जाएगा। तो अगर आप Oppo A96 smartphone का वेट कर रहे हैं तो इस वीडियो को कंटिन्यू ज़रूर कीजिएगा। सो हे गाइस, मैं हूं मंजर और आप सभी का Tech Manjar यूट्यूब चैनल में हम इसकी तरह बहुत बहुत स्वागत है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो को लाइक कर दीजिए और चैनल नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि बहुत ही मेहनत से वीडियो बनती है तो इसका लाइक तो बनता ही है। तो अगर बात करें Oppo A96 5G smartphones के बारे में तो ये ऑलरेडी चाइना में लॉन्च हो चुका है और इंडिया में बहुत ही जल्दी लॉन्च किया जाएगा और मिड रेंज प्राइस पॉइंट पे लॉन्च किया जाएगा। तो ये काफ़ी बढ़िया है और आप सब लोग जानती हैं ओप्पो का हर एक सीरीज़ और एक जो फ़ोन होता है वो प्रीमियम फ़ोन बनाने की कोशिश करता है और काफ़ी तगड़ी specs देखने को जो है मिलने वाला है। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है। जैसे रिसेंटली Reno 7 सीरीज़ को लॉन्च किया गया है तो यहाँ इसका सिमिलर ही बजट प्राइस पॉइंट पे लॉन्च किया जाएगा। तो सबसे पहले इसके specs के बारे में बात कर लेते हैं, फिर हम यहाँ बात करेंगे। तो आप इसका First Look और design देख सकते हो, काफ़ी प्रीमियम है और मैं खुद इस कलर्स को देख के मैं इम्प्रेस हूँ क्योंकि मैं खुद इस फ़ोन को बाय करने वाला हूँ क्योंकि काफ़ी अमेजिंग लग रहा है। रियली बोल रहा हूँ मैं, मजाक नहीं कर रहा। तो ये फ़ोन देखने में काफ़ी अमेजिंग लग रहा है इसका कलर्स वेरिएंट, क्योंकि कलर मुझे बहुत ही पसंद है। तो सबसे पहले बात करते हैं हम यहाँ Reno 7 सीरीज़ का जो कैमरा सेटअप में था उसमें आपको लाइट दिया गया था, एलईडी लाइट। तो सेम यहाँ आपको इस फ़ोन में भी देखने को मिलने वाला है कैमरा कटआउट में। बाकी यहाँ फीचर्स अलग-अलग है। तो 6.43 इंच का एफ एच डी प्लस जो है डिस्प्ले दिया गया है, OLED Display होगा और 60 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश डिस्प्ले दिया जाएगा। तो अदरवाइज़ डिस्प्ले साइज़ ये जो है छोटी है क्योंकि एक मिड रेंज प्राइस पे पॉइंट पे लॉन्च किया जाएगा। और यहाँ आपको साथ में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर भी मिलने वाला है। अगर बात करें यहाँ परफॉर्मेंस की तो Oppo A96 में Qualcomm Snapdragon 695 चिपसेट दिया जाएगा जो कि एक 5G चिपसेट है और एक बजट प्राइस पॉइंट पे इस चिपसेट को यूज़ किया जाता है, तो काफ़ी बढ़िया है। हाँ, बाकी आप इतना गेमिंग एक्सपीरियंस नहीं ले सकते हैं, हाँ नॉर्मली आप खेल सकते हैं। साथ में बात करें यहाँ कैमरा सेटअप की तो Oppo A96 में फर्स्ट जो कैमरा होगा 48 मेगापिक्सल का और नेक्स्ट कैमरा होगा 2 मेगापिक्सल का, क्योंकि डुअल कैमरा सेटअप मिलने वाला है। और फर्स्ट जो सेंसर होगा वो सोनी का होगा और नेक्स्ट जो सेंसर होगा वो ओ I S का सेंसर मिलने वाला है। साथ में फ्रंट सेल्फी कैमरा 16 मेगापिक्सल का दिया जाएगा और यहाँ आप 4K 8K video record कर सकते हैं 30 एफ पी एस पे। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग बात है। साथ में बात करें यहाँ इसकी बैटरी की, तो Oppo A96 में 45 mAh battery दिया जाएगा, साथ में 33 वाट का फास्ट चार्जर भी दिया जाएगा। और यहाँ आपको जो है USB type C port दिया जाएगा 3.5 एम एम जैक के साथ। साथ में आपको यहाँ कलर OS का 12 का अपडेट भी मिलने वाला है। और अगर बात करें इंडियन वेरिएंट की, तो इंडिया में इसका दो वेरिएंट को लॉन्च किया जाएगा। फर्स्ट जो होगा फोर जी बी रैम और नेक्स्ट होगा six G B RAM, one twenty eight G B internal storage तक का ऑप्शन दिया जाएगा। साथ में यहाँ L P D D R four X RAM. तो अगर बात करें Oppo A96 5G smartphone की प्राइस के बारे में, तो इंडिया में इसका प्राइस होने वाला है ट्वेंटी थाउजेंड, ट्वेंटी थ्री थाउजेंड। अगर बात करें लॉन्च डेट की, तो Oppo A96 smartphone का लॉन्च डेट अभी इंडिया में कंफर्म नहीं हुआ है और ऑलरेडी चाइना में लॉन्च हो चुका है और बहुत ही जल्दी आपको इंडिया में भी देखने को मिलने वाला है। तो ये थे Oppo A96 smartphone के कुछ लेटेस्ट अपडेट या फिर specs और लीक्स अनबॉक्सिंग। तो ये चीज़ें मिल सकता है। अब यहाँ इंडिया का वेरिएंट में क्या-क्या चेंज किया जाएगा अभी ये कंफर्म नहीं है। तो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों साथ शेयर करें और मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको ये वीडियो कैसा लगा, या फिर वीडियो में कोई भी क्वेश्चन आपको पूछना हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं ज़रूर आपको रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। और ऐसे ही वीडियो आपको देखना पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ऐसे ही वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।